भारत गौरव आचार्य श्री pulak sagar ji गुरुदेव के प्रवचन और लेटेस्ट धार्मिक भजन व कार्यक्रम निशुल्क देखने व सुनने के लिए हमारे YouTube channel Jinsharnam media को आज ही सब्सक्राइब करें और सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें।
नसीब बदलना है, किस्मत बदलना है। एक बच्चा आया मेरे पास, बोले महाराज आप हाथ देखते हो क्या? मैंने कहा दिखता तो मुझे सब कुछ है। नहीं ऐसे नहीं। तो मैंने कहा कैसे? बोले ऐसे। मैंने कहा हाथ नहीं देखता, मैं चेहरा देखता हूं। बोले हाथ ज्योतिष नहीं आता आपको? मैंने कहा बिल्कुल नहीं। वास्तु आता है क्या? मैंने कहा नहीं आता। तो बोले मंत्र तंत्र आते हैं क्या? मैंने कहा वो भी नहीं आते। तो बोले तुम्हें आता क्या है फिर? जब तुम्हें कुछ नहीं आता तो फिर क्या है, क्या आता? तुम महाराज काय को बन गए हैं? मैंने कहा मुझे ज्योतिष नहीं आता है, मुझे मंत्र तंत्र वास्तु नहीं आते हैं, लेकिन एक आता है कि घर के बिगड़े हुए वास्तुओं को मैं सुधार सकता हूं। ध्यान रखना, यदि मेरी बात को समझ लिया जाए, मुझे कुंडली में क्या ग्रह है ये मुझे नहीं आता है, लेकिन जिंदगी कैसे ग्रहों से मुक्त होती है मैं तुझे बता सकता हूं। और एक बात ध्यान रखना कि मैं pulak sagar हाथ की रेखाएं नहीं, मैं चेहरे की रेखाएं पढ़ा करता हूं। ध्यान रखना, चेहरा सब कुछ बोल दिया करता है, चेहरे में सब कुछ होता है। तो बोले बताओ महाराज मेरा फ्यूचर क्या है? मैंने कहा फ्यूचर? बोले हाँ। बोले मेरा फ्यूचर बताओ, मेरा भविष्य बताओ, मेरा कल क्या होगा, परसों क्या होगा। मैंने कहा तेरा फ्यूचर मैं बताऊं? बोले हाँ आपको बताना ही पड़ेगा, आप संत हैं, तो बताइए मेरा फ्यूचर क्या है। मैंने कहा एक बात बता, तू अपने घर में बड़ों से कैसे बात करता है, सम्मान से बात करता है या अदब से बात करता है? अपने घर में तेरा व्यवहार कैसा है, तेरे दोस्त यार कितने हैं, वो कैसे हैं, जरा ये बता, तू घर में कैसे रहता है, तुझे बड़ों का सम्मान और छोटों को प्यार देना आता है या नहीं आता है? बोले महाराज मैं अपना फ्यूचर पूछ रहा हूं, आप मेरा वर्तमान पूछे जा रहे हो। मैंने कहा इतना ध्यान रख, फ्यूचर आदमी का कुछ भी नहीं हुआ करता है। बोले चलो महाराज मेरा फ्यूचर खराब होगा, आप मेरा फ्यूचर बदल दीजिए, ये पिच्छी लगा दीजिए मेरे सर पर, मेरा फ्यूचर बदल जाएगा। अरे मैंने कहा नादान आदमी, फ्यूचर बदलने से फ्यूचर नहीं बदलता, तू अपना नेचर बदल ले, तेरा फ्यूचर अपने आप परिवर्तित हो जाएगा। आ, जैसा आदमी का नेचर होता है वैसा आदमी का फ्यूचर होता है। नेचर अच्छा रखो, फ्यूचर अच्छा होगा। आज को अच्छा रखो, कल अच्छा हो जाएगा। कोई अंधविश्वास में जाने की जरूरत नहीं है। एक आदमी मर गया, उसकी मृत्यु हो गई, अर्थी जा रही है, दादाजी मर गए। मेरे से एक आदमी ने पूछा बताओ महाराज ये स्वर्ग गया कि नरक गया? मैंने कहा तूने मुझे यमराज का एजेंट समझ रखा है क्या कि कौन कहाँ गया सबका लेखा जोखा मैं रखूं? बोले नहीं आप संत हैं, आपको बताना पड़ेगा। ये मैंने कहा संत बन गए तो बड़ी गुनाह कर लिया क्या मैंने, हर किसी का उत्तर ही देते रहो बैठ करके। बोले नहीं नहीं फिर भी बताओ।
वो बूढ़ा आदमी स्वर्ग जाएगा या नरक जाएगा? मैंने कहा मुझे नहीं मालूम। बोले आपको बताना पड़ेगा कि वो कहाँ जाएगा। मैंने कहा एक बात बता। बोले क्या? मैंने कहा इस बूढ़े ने जिंदगी कैसे जी है? बोले जिंदगी क्या कैसे जी है, बीस साल तो पुलिस ढूंढती रही। ऐसी जिंदगी देखो, जिंदगी वो पूछ रहा है नरक जाएगा कि स्वर्ग जाएगा। बीस साल पुलिस ढूंढती रही, बीस साल तिहाड़ जेल में बंद रहा, बीस साल से अस्पताल में पड़ा है, बीस साल से घर वालों को परेशान कर रहा है। और मैंने कहा फिर भी तू पूछ रहा है ये कहाँ जाएगा, ध्यान रखना है। बोलिए ऐसा व्यक्ति ध्यान रखना जिसे बीस साल पुलिस ढूंढती रहे, जो जेलों के धक्के खाकर आ जाए, ऐसा व्यक्ति ध्यान रखना। मैं तो निश्चित कहता हूं दुनिया भले उसके लिए स्वर्ग की कामना करे, जिनके आचरण अच्छे नहीं होते वो नियम से नरक की ओर प्रस्थान किया करते हैं, उनके स्वर्ग की कोई कामना नहीं की जा सकती। जीवन अच्छा बनाओ। कहां जा रहे हो? बैठ जाओ। काय का चौकाओं का छक्का लगा रहा हूं मैं तुमको, चौके की पड़ी। मेरे रहते तो घर का काम मत करो, बाद में तो रोज यही करना है। आज भी रोटी बनाओगे, पोछे ही लगाओगे। जब तक मैं हूं मत करो, कोई कुछ नहीं बिगाड़ेगा, और मेरे बाद कोई बचाएगा भी नहीं तुमको। ध्यान रखना। चौके में चले, जिंदगी गुजार दी रोटी बनाते बनाते, फिर चौका। तो मैं तुम्हारे चौके के लिए आया हूं कि यहां के लिए आया हूं? और वो भी आगे बैठ के चौका। कमाल है, आदमी जीवन बदलते ही नहीं है। कोई भी आदमी को डरने की जरूरत नहीं है। चार दिन मैं तुम्हारी लड़ाई निपटा के जाऊंगा। तो मेरे बाद क्या हो? देखो पत्नी पीड़ित, सब ताली बजा रहे हैं। समझ गया क्या महाभारत है तुम्हारे घर में। जय हो पंचम काल की, ध्यान रखिए। हम्म, बजा लो बेटा, यहां ताली बजा लो, घर में तो बजोगे। ध्यान रखिए, विचार करना। नेचर बदल लीजिए, फ्यूचर बदल जाएगा। सत्संग में आने के बाद भी स्वभाव नहीं बदला तो ध्यान रखना। सत्संग सुना, मंदिर गए, पूजा करी, पाठ किया, प्रतिक्रमण किया, सामायिक किया, लेकिन परिवर्तन कुछ नहीं आया। जैसे कल थे वैसे आज हो, वैसे आगे भी रहोगे, कोई मतलब नहीं है सत्संग का। ध्यान, जीवन बदला हुआ होना चाहिए। नादान हैं वो लोग जो अपने मेहमानों से कहते हैं हमें याद रखना, ध्यान रखना, हमें याद रखना, वही बोलते हैं जिनका व्यवहार अच्छा नहीं होता है। और जिनका व्यवहार अच्छा होता है उन्हें बोलने की जरूरत नहीं कि हमें याद रखना। वो आदमी अपने आप याद रखा जाता है, अपने आप स्मरण में रखा जाता है, उसे दुनिया कभी भूलती महावीर इस दुनिया से गए तो उन्होंने दुनिया से नहीं कहा कि मेरी पूजा करना, मुझे याद रखना, बल्कि महावीर का व्यक्तित्व ऐसा था कि ढाई हजार वर्ष के बाद भी सारी दुनिया उन्हें याद रखी है, उनका नाम जपा करती है, उनका स्मरण। व्यवहार बदल लो, जीवन बदल लो, ध्यान रखना, कितनी भी सुविधाएं दे देना, कितने भी साधन जुटा लेना, कितने भी पैसों का ढेर लगा लेना, जीवन में शांति मिलने वाली नहीं है। शांति मिलती है शांतिनाथ विधान करने से तो बिल्कुल नहीं मिलती है। शांति धारा छिंद छिंद भिंद भिंद करते रहो, है कोई मतलब ना छिंद होता ना भिंद होता है। शांति धारा में कोई धक्का लग जाए तो वहीं छिंद छिंद भिंद भिंद हो जाता है, है कि देख के नहीं करता, साइड हो जाओ, वहीं क्रोध प्रकट हो जाता है। ध्यान रखना, मैं आपसे निवेदन करता हूं, व्यवहार बदल लीजिए।